घर के अंदर किसी भी इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट को आपको ऑन करना हो या फिर ऑफ करना हो, चाहे आपका फैन हो, ट्यूब हो, बल्ब हो या फिर टीवी हो, तो इसके लिए जरूरत पड़ती है आपको स्विच की। और जब बात आती है इस स्विच को खरीदने की, तो आपको कुछ चीजें जरूर ध्यान में रखना चाहिए, क्योंकि खराब और घटिया क्वालिटी के जो स्विच होंगे उनमें न सिर्फ आपके पैसे चले जाएंगे, बल्कि सेफ्टी के हिसाब से आपके घर के लिए ये चीज बिल्कुल भी सही नहीं होती है। तो अगर आप अपने घर के लिए स्विच या फिर सॉकेट खरीदने वाले हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। अब अगर आपको अच्छे क्वालिटी का स्विच लेना है तो सबसे पहली चीज आपको उस स्विच के ऊपर देख लेनी है, वो है आईएसआई मार्क। ये जो आईएसआई मार्क होता है ये क्वालिटी की सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट निशानी होती है, जो कि आपके स्विच के ऊपर होनी ही चाहिए। अगर आपके स्विच के ऊपर आईएसआई मार्क नहीं है तो इस तरह के स्विच को बिल्कुल भी मत खरीदिए। अब अगला पॉइंट आ जाता है वारंटी के रिलेटेड। हर एक कंपनी अपने स्विच की अलग-अलग सालों तक वारंटी देती है, तो इसके लिए आपको दुकानदार के पास से वारंटी कार्ड को लेना चाहिए, अच्छा बिल लेना चाहिए। सिर्फ दुकानदार ने कह दिया और आपने मान लिया, ऐसी चीजों पर विश्वास मत कीजिए। जिस दिन स्विच खराब हो जाएगा आपको ये तक पता नहीं होता है कि हमने किस दिन उसे परचेस किया है, तो इसीलिए आपके पास कोई प्रूफ होना चाहिए। तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर यह आ जाती है दोस्तों, जिसके बारे में बहुत सारे लोगों को पता नहीं होता है। अच्छे और ब्रांडेड कंपनी के जो स्विच है वो कभी-कभी बहुत ही कम दाम में आपको मिल जाते हैं। अब ये कंपनी की चालाकी होती है, क्योंकि ऐसे स्विच जो होते हैं वो सिर्फ और सिर्फ उसी कंपनी के प्लेट में फिक्स हो जाते हैं और ऐसी प्लेटों में दूसरे कंपनी के स्विच नहीं लग सकते। तो इसका नुकसान यह हो जाता है कि आगे चल के आपको सिर्फ और सिर्फ उसी कंपनी का स्विच खरीदना पड़ता है। तो ये कंपनी की चालाकी होती है। और गलती से भी कभी वो कंपनी आगे चल के बंद हो गई तो आपको पूरी की पूरी प्लेट को भी चेंज करवाना पड़ सकता है। तो इस वजह से जब भी आप प्लेट को लेंगे तो ये जरूर ध्यान में रखिए कि उसमें किसी भी कंपनी का स्विच जो है वो फिट होना चाहिए, जिससे आपको भविष्य में तकलीफ ना हो। अब अच्छे क्वालिटी के जो स्विच बनते हैं उनके लिए पॉलीकार्बोनेट मटेरियल का इस्तेमाल किया जाता है और बहुत सारे स्विच में ऐसा भी देखा जाता है जहां पर कॉपर का इस्तेमाल किया जाना चाहिए वहां पर किसी और मेटल का इस्तेमाल किया जाता है कॉस्ट कटिंग के लिए। तो ऐसी चीजें आपके स्विच के साथ नहीं होनी चाहिए। और आपकी जो स्विच की लाइफ होगी वो कम से कम एक लाख क्लिक तक होनी चाहिए, उससे कम बिल्कुल भी नहीं। और जैसे कि हम सिक्स एम्पियर का इस्तेमाल करते हैं लाइट और फैंस के लिए, सोलह एम्पियर का इस्तेमाल करते हैं heavier lights, TV, cooler, fridge के लिए, और 25 एम्पियर का इस्तेमाल करते हैं गीजर और एयर कंडीशन के लिए। और जो कोई भी स्विच आप लेने वाले होते हैं वो जरूर फायर रिटार्डेंट होने चाहिए और उनमें फायर प्रूफ मैकेनिज्म होना चाहिए, जिसकी वजह से और भी ज्यादा सेफ्टी आपको मिल पाती है। और जो दो चीजें आपके स्विच में नहीं होनी चाहिए वो है आपके स्विच में बहुत ज्यादा आवाज नहीं आना चाहिए और दूसरी चीज उसे ऑन या फिर ऑफ करते समय बहुत ज्यादा प्रेशर लगाना ना पड़े। और जो आपका सॉकेट होगा उसमें चाइल्ड सेफ्टी शटर जरूर होना चाहिए। और जहां तक बात आती है इन स्विचेस के ऊपर जो प्लेट हम फिक्स करते हैं वो भी अच्छी क्वालिटी की होनी चाहिए। ये नहीं कि वो बहुत ही ज्यादा फ्लेक्स हो रही है और जल्दी टूट जा रही है, उसकी क्वालिटी भी अच्छी होनी चाहिए। और जहां तक बात आती है ब्रांडेड कंपनी की, तो आप जो है Anchor, Wipro, Havells, L and T, Legrand, gold medal इन कंपनी के स्विचेस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब वीडियो में बताया गया है, सिर्फ इसी वजह से इन कंपनी का इस्तेमाल मत कीजिए। आप अपने इलेक्ट्रिशियन के साथ डिस्कस करने के बाद ही अपना डिसीजन लीजिए। तो आप अपने घर के लिए कौन से कंपनी का स्विच लगाना पसंद करेंगे, कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए, क्योंकि ये वीडियो बनाने के लिए हमारे एक सब्सक्राइबर की कमेंट आई थी, उसके ऊपर हमने इस वीडियो को बनाया है। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर दीजिए और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो उस लाल कलर के बटन को जरूर दबा दीजिए और इन तीनों वीडियो में से कोई एक वीडियो आपके जरूर काम में आ सकता है।